बिसमिल्ला रह्मारहीम एकसरसाइज 3.2 क्वेसिन 2 का पार्ट 3 ठीक है find the mark price when sales price at 2400 डिसकांट 4% हो तो हमने mark price find करनी है ठीक है mark price mark price का हम फर्मूला लिखेंगे mark price is equal to 100 by 100 minus discount multiplied by sales price ठीक है यह इसका फर्मूला है तो इसमें हम values put कर देते हैं दो values हैं मर बस वह हम इन दोनों की जगा put कर देते हैं तो हमने क्या किया 100 की जगा 100 लिखा divided by divided by 100 100 यहां पर minus minus ठीक है discount की जगा 4 4 यहां पर मारबास value है और sales price यह जो लिखी है इसकी जगा हमने यह multiply के बार 2400 multiply के बार sales price लिखनी थी तो हमने यह 2400 यहां पर लिख दिया अब क्या हुआ है 100 divided by हमने यहां पर लिखा और 100 में से minus करें 4 तो आपके पास 96 आता है तो 96 हमने नीचे लिखा मैंटिप्लाइड यही हमने 2400 लिख दिया अब आपके अगरेंगे 2400 को 100 से multiply करना है डिवाइड करना है जो जो आंसर आगा उसको डिवाइड करना है 96 के साथ तो आपके पास आएगा पच्छी सो ठीक है रूपीज यह हमारा आंसर है